गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी मंथन पाठ्यपुस्तक के पाठ नौ, सच्ची मित्रता के लिखित प्रश्नों के उत्तर को करेंगे। आप लोग इसे ध्यान से सुनेंगे, फिर अपनी नोटबुक में लिखेंगे। प्रश्न क, द्वारपाल ने श्री कृष्ण को सुदामा का क्या परिचय दिया? उत्तर, द्वारपाल ने श्री कृष्ण को सुदामा का यह परिचय दिया कि महाराज, कोई दुर्ब, दुर्बल पतला गरीब ब्राह्मण आपसे मिलना चाहता है। प्रश्न ख, सुदामा के पैरों की हालत कैसी हो गई थी? उत्तर, सुदामा के पैरों की हालत बहुत बुरी हो गई थी। उसके फटे नंगे पैर कांटों से भरे हुए थे। प्रश्न ग, माखन चोर किसको कहा गया है और क्यों? उत्तर, माखन चोर श्री कृष्ण को कहा गया है क्योंकि वह बचपन में माखन चोरी करके खाते थे। प्रश्न घ श्री कृष्ण ने सुदामा को क्या क्या दिया? उत्तर श्री कृष्ण ने सुदामा को महल, अन्न, धन और सुख का सारा साधन दिया।